हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं DBMS का नेक्स्ट टॉपिक Data model. ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, कौन-कौन से टाइप होते हैं इसके वो देखेंगे और उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पीडीएफ के लिए जो आप हमारा प्राइम पैक खरीद सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो शुरू कर रहे हैं, Data model होता क्या है। तो देखिए, the data model describe the structure of a database. Data model क्या डिस्क्राइब करता है? Structure of a database. साथ साथ Data model ये भी डिस्क्राइब करता है कि डाटा जो है वो एक दूसरे से किस तरीके से जुड़ा रहता है। ठीक है, Data model क्या डिस्क्राइब करता है कि जो डाटा होता है वो एक दूसरे से कैसे जुड़ा होता है, उनके बीच में क्या रिलेशनशिप होती है। ठीक है, डाटाबेस का जो लॉजिकल स्ट्रक्चर होता है ये भी कौन डिफाइन करता है? डाटाबेस करता है। Data model में हम क्या करते हैं, डाटा को ऑर्गेनाइज और स्टोर करते हैं। ठीक है, तो इसीलिए जो है डाटा को ऑर्गेनाइज करने के लिए, स्टोर करने के लिए, उनके बीच में रिलेशनशिप क्या है ये देखने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, Data model का यूज़ करते हैं। ठीक है, अब आता है various types of data model. तो Data model की अगर हम बात करें तो तीन तरीके का जो है Data model होता है, object based logical model, record based logical model और फिजिकल मॉडल। ठीक है, फिजिकल मॉडल अगर हम देखें तो ये बिल्कुल लो लेवल पे होता है। रिकॉर्ड बेस्ड जो लॉजिकल मॉडल होता है, जो ओवरऑल स्ट्रक्चर होता है उसका, उससे रिलेटेड होता है, और object based logical model high level पे होता है। ठीक, तो इनको ही देखते हैं कि ये होते क्या हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं ऑब्जेक्ट बेस्ड लॉजिकल मॉडल की। तो ऑब्जेक्ट बेस्ड लॉजिकल मॉडल जो है ये चार तरीके का होता है। इसमें दो ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, वो है ई आर मॉडल। ठीक है, बाकी भी इसमें पता होनी चाहिए, इसमें फंक्शनल मॉडल आता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल और सिमेंटिक मॉडल आता है। ठीक, तो ये होते हैं object based logical model. E R model हम इसमें भी कवर करेंगे, लेकिन इसको अलग से जो है कवर करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है और यहाँ से मोस्टली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है बनते हैं। ठीक है, तो ई आर मॉडल क्या होता है ये जानेंगे, लेकिन ज़्यादा अच्छे से जो है हम इसको अलग से पढ़ेंगे कि ई आर मॉडल होता क्या है, क्या क्या चीज़ें होती हैं इसमें। ठीक, आगे है record based logical model. Record based logical model बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों के तीनों, हियरार्किकल डाटाबेस, नेटवर्क मॉडल और रिलेशनल मॉडल। इसमें भी अगर सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं देखूं तो वो है रिलेशनल मॉडल, क्योंकि यहाँ पे रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन जो है देखने को मिलते हैं, जो की वगैरह होती हैं या फिर टपल क्या होता है, रिकॉर्ड क्या होता है, डोमेन क्या है, इस तरीके की जो चीज़ें पूछी जाती है एग्जाम में वो आती हैं रिलेशनल मॉडल से। ओके, तो तीनों देखेंगे और एक होता है फिजिकल मॉडल। ठीक, चलिए अभी हम शुरुआत कर रहे हैं ऑब्जेक्ट बेस्ड Data model से। तो ऑब्जेक्ट बेस्ड Data model में क्या होता है, the focus is on how data is represented. Object based data model में फोकस किस पर होता है कि हम डाटा को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। ठीक है, इसमें हम डाटा को डिवाइड कर देते हैं मल्टीपल एंटिटीज में, each of which have some defining characteristics. ठीक, जो भी डाटा होता है उसको हम मल्टीपल एंटिटीज में डिवाइड करते हैं और हर एक की क्या होती है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। Moreover over these data entities are connected with each other through some relationship. ठीक है, so in object based data model the entities are based on real world model and how the data is in real life. तो ऑब्जेक्ट बेस्ड Data model में जो एंटिटीज होती हैं वो किस पर बेस्ड होती हैं, रियल वर्ल्ड पर बेस्ड होती हैं। कुछ एग्जाम्पल इसके जो हमने ऊपर पढ़े, चार तरीके का होता है, entity relationship, object oriented, semantic और functional. Out of these model, ER data model and object oriented data model are the most popular. ठीक है, तो अब हम सबसे पहले पढ़ रहे हैं ER मॉडल। ER मॉडल क्या है? ER मॉडल की एक तो फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, तो वो है एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल। ये क्या है? ये डाटाबेस डिजाइन का एक ग्राफिकल अप्रोच कह सकते हैं। इसमें हम डायग्राम और विजुअल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा जो है डाटाबेस का डिजाइन करते हैं। ठीक है, देखिए, an entity is a thing और object in the real world that is distinguishable from other object. ठीक है, यहाँ पे जो एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल हम बात कर रहे हैं, इसमें एंटिटी क्या होती है, थिंग कह सकते हैं, ऑब्जेक्ट कह सकते हैं रियल वर्ल्ड से रिलेटेड, जो कि अदर ऑब्जेक्ट से अलग होता है। Entity relationship model is based on a collection of basic object called entities and the relationship among these object. ठीक है, एंटिटी ईआर मॉडल में एक रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट होती है और एंटिटीज की जो प्रॉपर्टीज होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है, एट्रीब्यूट कहा जाता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल से इसको देखेंगे। एक बात की हमने रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप इसमें चार तरीके की होती है। वन टू वन होती है, वो मैंने आपको बताया कि इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए इसमें वन टू वन रिलेशनशिप होती है, मैनी टू मैनी होती है, मैनी टू वन होती है और वन टू मैनी होती है। तो ये चार रिलेशनशिप क्या होते हैं वो जब इसको पढ़ेंगे अच्छे से तब और अच्छे से जान पाएंगे। तो फिलहाल सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि ईआर मॉडल क्या होता है। इसमें जो है हम डायग्राम और विजुअल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा जो है डाटाबेस का डिज़ाइन करते हैं डायग्राम की हेल्प से। देखिए फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक स्टूडेंट दिया लिया हमने, स्टूडेंट यहाँ पे क्या है, एक एंटिटी है। स्टूडेंट क्या है, एंटिटी है। अब स्टूडेंट से रिलेटेड स्टूडेंट को हमने जो है डिवाइड कर दिया student ID, student name and student address. Then study in, जो भी स्टूडेंट था वो कहाँ स्टडी कर रहा है, कॉलेज में, ठीक है, कॉलेज के आईडी और कॉलेज का नेम, इस तरीके से हमने इसको डिवाइड कर दिया। अब अगर हम इसमें देखें तो यहाँ पे जो रेक्टेंगल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, रेक्टेंगल्स क्या हैं, रेक्टेंगल्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं एंटिटीज को। तो यहाँ पर कितनी एंटिटीज हैं, दो एंटिटीज हैं और उनके बीच में क्या है, एक रिलेशनशिप है। तो यहाँ पे जो डायमंड शेप आप देख रहे हैं ये किस लिए यूज करते हैं हम, रिलेशनशिप दिखाने के लिए। जो एंटिटीज के बीच में जो रिलेशनशिप होती है उसे शो करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, डायमंड का शो, हाँ सॉरी डायमंड का यूज करते हैं। ओके, उसके बाद आप देखेंगे स्टूडेंट को हमने डिवाइड किया था स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम और स्टूडेंट एड्रेस में। तो ये एलिप्स होते हैं। एलिप्स जो होते हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं एट्रीब्यूट, मींस एंटिटीज की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, एंटिटीज की कैरेक्टरिस्टिक्स को क्या बोला जाता है, एट्रीब्यूट बोला जाता है। तो मैंने आपको बताया अभी अभी कि एंटिटीज की प्रॉपर्टीज को क्या कहते हैं, एट्रीब्यूट कहते हैं। ओके, तो ये क्या हो जाएगी, इसकी प्रॉपर्टीज हो जाएंगी, या कह लीजिए ये यहाँ पे एट्रीब्यूट का काम करिए। और एट्रीब्यूट को हम किससे शो करते हैं, एलिप्सिस से शो करते हैं। सेम यहाँ पे ये कॉलेज के एट्रीब्यूट है, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएंगे, एट्रीब्यूट, और इनको भी किससे शो करते हैं, एलिप्स से। तो यहाँ से जो मेनली जो क्वेश्चन आता है, कई बार पूछ लिया जाता है कि ईआर मॉडल में एंटिटीज किस चीज़ के द्वारा शो की जाती हैं, तो रेक्टेंगल से शो करते हैं, रिलेशनशिप डायमंड से शो करते हैं। ओके, तो और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो डिटेल में जानेंगे बाद में। अभी सिर्फ हमें इसका मेन मेन चीज़ें पढ़नी थी कि क्या है। लाइन भी है यहाँ पे, जैसे ये रही लाइन, ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं, link of attribute to entities to relationship, ठीक है। एंटिटीज और एट्रीब्यूट और लिंक, सॉरी ये जो रिलेशनशिप है इनके इनके बीच के जो लिंक है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए यूज की जाती है। ओके, ईआर मॉडल जो होता है बहुत सिंपल होता है और इसमें जो है हम एंटिटीज और एट्रीब्यूट के बीच की रिलेशनशिप को जानते हैं।
ओके, तो याद रखिए। और इसका डिज़ाइन जो होता है वो किसका होता है, हाई लेवल का होता है, ये याद रखिए आप, हाई लेवल में ही आता है object based data model. Then आता है हमारे पास इसका ही second model, object oriented model. तो इसमें हम ये दो ही पढ़ेंगे कि ई आर मॉडल क्या है और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल क्या है। देखिए ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल में हम क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन या जो डाटा होता है हमारे पास, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल में जो भी डाटा हो या इंफॉर्मेशन हो उसको हम किसके रूप में दिखाते हैं, ऑब्जेक्ट के रूप में शो करते हैं। ठीक है, और ये जो ऑब्जेक्ट होते हैं ये इंस्टांस वेरिएबल में वैल्यू को स्टोर करते हैं। तो देखते हैं, देखिए in the in this both data and their relationship are organized और contained in a single structure known as an object. तो जो भी डाटा होती है उसे हम ऑर्गेनाइज करते हैं as an object. Object include information about relationship between the facts within the object as well as information about its relationship with other object. ठीक है, कंपोनेंट्स जो इसमें आते हैं वो आते हैं एट्रीब्यूट। ये क्या डिस्क्राइब करता है, प्रॉपर्टीज ऑफ द ऑब्जेक्ट। जहां पे मैंने एक पर्सन लिया उसको क्या नाम दे दिया, ऑब्जेक्ट और क्लास, क्योंकि क्लास भी क्या होता है, group of, uh, simil-, uh, object that are similar in characteristics. ठीक है, वो क्या कहलाते हैं, क्लास में रखे जाते हैं। ओके, तो आप यहाँ पर इस पर्सन को क्या कह सकते हैं, ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं और क्लास भी कह सकते हैं। पर्सन को हमने डिवाइड कर दिया कि उस पर्सन का नेम क्या है, उसकी एज क्या है, उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो ये क्या है, पर्सन की कैरेक्टरिस्टिक्स है, प्रॉपर्टीज हैं, तो इसको क्या नाम दे दिया, एट्रीब्यूट नाम दिया गया है। ठीक है, तो ये याद रखिए। इसमें और भी कंपोनेंट होते हैं, जैसे इनहेरिटेंस भी होता है, इसमें क्लास भी होता है। तो देखिए क्लास क्या होता है, objects that are similar in characteristics are grouped in class, so class is collection of similar object. इसके अलावा, अ, इनहेरिटेंस भी जो है इसमें होता है, ये इनहेरिटेंस को भी जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल सपोर्ट करता है। ठीक है, और इनहेरिटेंस को सपोर्ट करने से क्या होती है, इसकी डाटा इंटीग्रिटी जो है वो इंक्रीज होती है। ओके, तो ये था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल। उसके बाद आता है record based logical model. Record based logical model क्या डिस्क्राइब करता है, data at logical and view level. Data को डिस्क्राइब करता है लॉजिकल और व्यू लेवल पे। When compared with object based data model, the record based logical model specify the overall logical structure of the database and provides higher level implementation. तो रिकॉर्ड बेस्ड लॉजिकल मॉडल जो होता है वो ओवरऑल लॉजिकल स्ट्रक्चर बताता है डाटाबेस का।
Record based model are so named because the data is kept in the form of record. यहाँ पे रिकॉर्ड बेस्ड लॉजिकल मॉडल क्यों रखा? क्योंकि जो भी डाटा होता है वो किसकी फॉर्म में स्टोर होता है? रिकॉर्ड्स की फॉर्म में स्टोर होता है of several types. Each record has fix number of field. हर एक रिकॉर्ड में जो है कुछ नंबर ऑफ फील्ड्स होंगे या एट्रीब्यूट भी कहा जाता है फील्ड्स को। एंड ईच फील्ड, और हर एक फील्ड की क्या होगी, एक फिक्स्ड लेंथ होगी। ठीक है, तो याद रखिए रिकॉर्ड बेस्ड में हम पूरा ओवरऑल लॉजिकल स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं। और इसका नाम ऐसा क्यों है? क्योंकि इसमें जो भी डाटा, डाटा, सॉरी, डाटा होता है उसको हम किसके उसमें दिखाते हैं, रिकॉर्ड की फॉर्म में दिखाते हैं। ठीक है, चलिए अब हम पढ़ रहे हैं इसमें तीन टाइप इसमें होते हैं। एक होता है हिरारिकल मॉडल, सेकंड होता है नेटवर्क मॉडल एंड थर्ड होता है इसमें रिलेशनल मॉडल। ठीक है, ये तीनों होते हैं। तो देखते हैं, देखिए फर्स्ट हम जैसे पढ़ रहे हैं हिरारिकल मॉडल। हिरारिकल मॉडल क्या होता है? हिरारिकल मॉडल में क्या होती है, पेरेंट और चाइल्ड रिलेशनशिप होती है। जैसे ट्री हमने पढ़ा है ना, ट्री में एक रूट होता है, वहाँ पे उसके चाइल्ड होते हैं, तो इसमें भी क्या होती है, पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप होती है। इस मॉडल में जो है, जो हमारी एंटिटी होती है उसके पास क्या होता है, सिर्फ एक पेरेंट होता है और उसके बहुत सारे चिल्ड्रन होते हैं। मतलब कोई चिल्ड्रन ऐसा नहीं है कि जिसके दो पेरेंट हो जाए। ओके, तो यहाँ पे एक पेरेंट होता है और उसके बहुत सारे चिल्ड्रन होते हैं। ओके, इस मॉडल में जो एंटिटी होती है, मैंने कहा ना इस मॉडल में हर एक मतलब एंटिटी के पास क्या होती है, बहुत एंटिटी के पास केवल एक पेरेंट होता है। तो जो एंटिटी होती है उसमें उसे हम क्या कहते हैं, रूट कहते हैं, जो सिंगल होती है। तो देखिए इस तरीके से इसमें रूट बना होता है, जो मेन होती है यहाँ पे एंटिटी, देन उसको जो है डिवाइड किया होता है और हर एक का जो है सिर्फ एक ही पेरेंट होता है। ऐसा नहीं है कि इसके, मान लीजिए यहाँ पे मैंने ये किया कि इसके दो पेरेंट हो जाएंगे, ये इस तरीके की रिलेशनशिप यहाँ पे नहीं होगी कि इस वाले का ये भी पेरेंट हो गया और ये भी पेरेंट हो गया, तो ये वाली रिलेशनशिप इसमें नहीं होगी। यहाँ पे सिर्फ एक ही पेरेंट होगा, जैसे इसका पेरेंट सिर्फ ये हो गया, इस वाले का पेरेंट सिर्फ ये है, इस वाले का ये है, तो सिर्फ एक ही पेरेंट जो है इसमें होता है। तो देखते हैं, this database model organize data into a tree like structure with a single root. Data को इसमें जो है ट्री की तरह स्ट्रक्चर में ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसमें केवल एक ही रूट होती है। ठीक है, to which all other data is link, और जिसमें और जो भी डाटा होता है वो लिंक होता है। Hierarchical start from the root data, root data इससे शुरू होता है and expand like a tree, adding child nodes to parent node. In this model a child node will only have a single parent node. तो ये इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि इस मॉडल में क्या होता है, जो चाइल्ड नोड होता है उसके पास क्या होता है, एक सिंगल पेरेंट नोड होता है। अब ये लाइन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जो नेटवर्क मॉडल है उसमें जो होता है एक से ज़्यादा पेरेंट नोड हो सकती है। तो हर इसमें क्या याद रखना आपको, चाइल्ड नोड के पास क्या होती है, सिंगल पेरेंट नोड होती है। एग्जाम्पल देखते हैं, देखिए पहले ये पढ़ लेते हैं। देखिए, in hierarchical model data is organised into tree like structure with one to many relationship. One to many तो होगी क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक रूट है और इस रूट से जो है कितनी भी जो है वो जा सकते हैं। फिर यहाँ पे एक सिंगल पेरेंट हो जाएगा या और यहाँ से कितनी भी सारी जो है चाइल्ड नोड निकल सकते हैं। तो यहाँ पे ये रिलेशनशिप क्या कहलाती है, वन टू मैनी रिलेशनशिप कहलाती है। Okay, between two different types of data type. For example, one department can have many courses, many professor and of course many student. तो एक कॉलेज में हमें पता है बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, उसमें बहुत सारे प्रोफेसर्स होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं। तो यहाँ पे कॉलेज क्या हुआ, एक पेरेंट नोड हो गई। कॉलेज क्या है यहाँ पे, पेरेंट है, ठीक है, ये एक रूट हो गया हमारा। अब रूट इसमें देखिए क्या होता है, डिपार्टमेंट भी होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी होता है। डिपार्टमेंट में आप देखेंगे तो देखिए अलग-अलग कोर्सेज होते हैं, टीचर्स होते हैं और स्टूडेंट होते हैं। कोर्सेज में भी थ्योरी, अ, कोर्स भी होते हैं और लैब्स भी होती हैं, ठीक है। तो ये जो है क्या हो गया, हिरारिकल मॉडल जो है हम कुछ इस तरीके से शो करते हैं, ठीक है। और इसमें रिलेशनशिप याद रखिए वन टू मैनी होती है, वन टू मैनी रिलेशनशिप इसमें यूज़ की जाती है। ओके, अब ये एक और चीज़ इसमें याद रखिए, इसकी जो एडवांटेज है वो क्या है, वो बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए एडवांटेज इसकी क्या है, ये डाटा शेयरिंग को प्रमोट करता है। जो हिरारिकल मॉडल होता है वो किसको प्रमोट करता है, डाटा शेयरिंग को प्रमोट करता है। इसमें पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप होने के कारण जो इसके कंसेप्ट होते हैं वो क्या होते हैं, सिंपल होते हैं। डाटा भी इसको सिक्योरिटी भी देते हैं और इसमें वन टू मैनी रिलेशनशिप होती है। तो ये इसकी मेन मेन एडवांटेज है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट जो है वो, वो है हमारा नेटवर्क मॉडल। नेटवर्क मॉडल पढ़ेंगे हम। देखिए, this is an extension of the hierarchical model, मतलब हिरारिकल मॉडल का एक्सटेंशन माना जाता है ये। In this model data is organised more like a graph. उसमें हमने ट्री की फॉर्म में पढ़ा था, इसमें हम डाटा को रिप्रेजेंट करते हैं ग्राफ की फॉर्म में। ओके, एंड और and are allowed to have more than one parent node. और इसमें जो है हम एक से ज़्यादा पेरेंट नोड को अलाउ कर सकते हैं, यानी कि इसमें एक से ज़्यादा पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप होती हैं। In the database model, data is more related as more relationship are established in the database model. Also, as the data is more related, hence accessing the data is also easier and fast. तो यहाँ पर डाटा एक दूसरे से ज़्यादा जुड़ा होता है तो डाटा को एक्सेस करना ईजी और फास्ट होता है। ये डिस्क्राइब करता है many to many data relationship. अब मैनी टू मैनी क्यों? क्योंकि एक ही चाइल्ड के दो पेरेंट भी हो सकते हैं। ओके, इसलिए ये many to many data relationship show करता है। This was the most widely used database model before relational model was introduced. Relational model के आने से पहले ये most widely used database model था, लेकिन अब जो सबसे ज़्यादा मॉडल यूज किया जाता है वो है रिलेशनल मॉडल।
ठीक है, तो इसमें देखिए हमने एक लिया ABC college, department A, college library और स्टूडेंट। तो यहाँ पे एबीसी कॉलेज यहाँ इससे भी रिलेटेड है, इससे भी रिलेटेड है। ये तो दिखा रहा है वन टू मैनी, ये जो रिलेशनशिप दिखाई इन्होंने वन टू मैनी दिखाई, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, चाइल्ड तो दो हैं लेकिन पेरेंट एक है। बट यहाँ पर आप देखेंगे डिपार्टमेंट ए में भी स्टूडेंट और कॉलेज लाइब्रेरी में भी स्टूडेंट रिलेटेड है। तो यहाँ पर देखेंगे इस स्टूडेंट की दो पेरेंट नोड हैं, दो पेरेंट्स हैं, तो ये कैसी रिलेशनशिप हो गई, many to one, many to one, और मैनी टू मैनी भी हो सकती है इसमें, मैनी टू मैनी भी हो सकती है, ठीक है। तो याद रखिए इसमें जो रिलेशनशिप होती है वो क्या होती है, मैनी टू मैनी होती है। ओके, एडवांटेज क्या है, जो इसके जो कंसेप्ट्स होते हैं वो भी हायरार्किकल मॉडल की तरह सिंपल होते हैं। इसमें एक से ज़्यादा पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप होते हैं। डाटा को क्या कर सकते हैं हम, ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। जो भी डाटा हमें चाहिए हम उसे ईजिली एक्सेस करते हैं, क्योंकि डाटा जो होता है यहाँ पे एक दूसरे से जुड़ा होता है। डाटा इंटीग्रिटी देता है और साथ साथ इसमें डीडीएल और डीएमएल लैंग्वेज भी यूज़ होती है। तो ये कुछ इसके एडवांटेज है। उसके बाद जो आता है मॉडल वो है रिलेशनल मॉडल। बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल है ये। तो देखते हैं, देखिए in this model data is organised in two dimensional table. इसमें हम डाटा को ऑर्गेनाइज करते हैं टू डायमेंशनल टेबल, यानी कि रो और कॉलम की फॉर्म में, ठीक है। And the relationship is maintained by storing a common field, ठीक है। तो याद रखिए डाटा को रिलेशन यानी कि टेबल में स्टोर किया जाता है और हर एक रिलेशन में क्या होती है, इसमें रो और कॉलम होते हैं। This model was introduced by, ये मॉडल किसने इंट्रोड्यूस किया था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए इस मॉडल को इंट्रोड्यूस किया था ई एफ कोड ने in 1970 and since then it has been the most widely used database model. In fact we can say that only database model used around the world. तो यही डाटाबेस मॉडल जो है अब सबसे ज़्यादा यूज होता है। The basic structure of data in the relational model is table. जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है डाटा का रिलेशनल मॉडल में वो किस तरीके से दिखाते हैं, हम टेबल की फॉर्म में दिखाते हैं। All the information related to a particular type is stored in, जो भी एक तरीके का डाटा होता है, ठीक है, मान लीजिए स्टूडेंट से रिलेटेड हम कोई डाटा बना रहे हैं और एक नाम लिखा मैंने अनु, ठीक है, तो उससे रिलेटेड जो भी सारा डाटा होगा, उसका रोल नंबर, क्लास, उसका एड्रेस, वो सारा हम किस में शो करते हैं, एक रो में शो करते हैं। ऐसा तो नहीं होता कि अन्नू का नाम यहाँ पर लिख दिया और किसी और का एड्रेस मैं इसके सामने भर दूंगी। तो जितना भी एक पर्टिकुलर, अ, डाटा होगा या रिलेटेड डाटा होगा हम उसे क्या दिखाएंगे, एक रो में दिखाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम उसे कॉलम में दिखाएंगे कि अनु का जो है हम नीचे कॉलम की तरफ जा रहे हैं। ओके, तो रो में शो किया जाता है। And table are also known as relation in relational model. तो यह क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि रिलेशन क्या होती है डाटाबेस मॉडल में, तो वो होती है टेबल। टेबल को ही हम रिलेशन कहते हैं। तो ये भी आप आगे आ, आ, पढ़ेंगे जब हम R D M S, R D B M S करेंगे कि उसमें कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, रिलेशन क्या होती है, रिलेशन में क्या क्या चीज़ें होती है, टप्पल, डोमेन, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ओके, चलिए आगे देखिए, कुछ टेबल में इस तरीके से की फॉर्म से जो है होता है। जैसे स्टूडेंट आईडी ली मैंने आपको बताया, हर एक रिलेटेड जो डाटा है उसको हम एक रो में दिखाएंगे। जैसे यहाँ पे एकोन था, एज इसकी 17 थी और इसकी आईडी 1 थी, तो हमने इसको पूरा एक रो में दिखाया। देन बीकॉन था, उसको हमने एक रो में, सिकॉन और डिकॉन, ठीक है। सब्जेक्ट आईडी, नेम और teacher, Java mister J teacher, इसको हमने पूरा एक रो में दिखाया। तो कुछ इस तरीके से हम इसको शो करते हैं। ओके, यहाँ पर जो टेबल की रो होती है, अब आप रो देख सकते हैं इसमें कितनी रो है, 1 2 3 4, 4 रो है। इन 4 रो को क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है टप्पल। तो किसी भी रिलेशन में या किसी भी टेबल में कह लीजिए, जो रोज होती है, नंबर ऑफ मतलब रो होती है, एक पर्टिकुलर रो जो होती है उसे क्या कहते हैं, टप्पल कहा जाता है। ओके, और जो कॉलम है वो क्या करती है, एट्रीब्यूट। एट्रीब्यूट अब अगर आपसे पूछे कि एट्रीब्यूट क्या है यहाँ पे, तो सब्जेक्ट आईडी, नेम, टीचर, ये क्या है, एट्रीब्यूट है। जो कॉलम को शो कर रहे हैं वो क्या है, एट्रीब्यूट होते हैं। ठीक है, चलिए एक फिजिकल Data model और पढ़ते हैं। It describe how data is stored in the computer. Physical मतलब डिस्क्राइब करता है कि how data is stored in the computer, कि डाटा जो है किस तरीके से स्टोर होगा। वही फिजिकल जो हमने 3 लेयर आर्किटेक्चर पे पढ़ा था कि ये शो करता है कि मेमोरी में ये किस फॉर्म में जाएगा, बाइट की फॉर्म में जाएगा, बिट की फॉर्म में जाएगा, टेराबाइट, गीगाबाइट, किस तरीके से वो जो डाटा है वो स्टोर होगा कंप्यूटर में। Okay, representing information such as record structure, record ordering and access path. Less numbers of models are there. तो इसमें दो मॉडल जो मेनली यूज होते हैं, कई बार पूछ लिए जाते हैं, वो होता है unifying model, wait, unifying model और सेकंड होता है फ्री मेमोरी मॉडल। तो ये दो याद रखिए बस, बाकी फिजिकल मॉडल से रिलेटेड कुछ नहीं आते हैं। जो मेनली क्वेश्चन आते हैं वो रिलेशनल मॉडल से आते हैं और ई आर मॉडल से आते हैं। तो यही दो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। ई आर मॉडल अभी डिटेल में करेंगे, नेक्स्ट जो लेक्चर्स आएंगे उसमें देखेंगे। ओके, तो देखिए अभी जो हमने डाटा मॉडल्स पढ़े तीन मेनली, हिरारिकल, रिलेशनल और नेटवर्क, इन तीनों में आपको क्या क्या याद रखना है वो देखते हैं। देखिए हिरारिकल मॉडल में क्या कैसी रिलेशनशिप होती है सबसे पहले ये बताना चाहिए, तो वन टू मैनी रिलेशनशिप होती है। Okay, collection of records connected in the form of tree. जो भी रिकॉर्ड्स होता है, रिकॉर्ड्स कह लीजिए, जो भी डाटा होता है उसको हम किस तरीके से कनेक्ट करते हैं in the form of tree. सबसे जो आ, पुराना मॉडल है वो कौन सा माना जाता है, हिरारिकल मॉडल। ये क्वेश्चन भी कई बार आ जाता है। तो oldest of three record based model, जितने भी तीनों रिकॉर्ड बेस्ड मॉडल पढ़े हमने उनमें सबसे पुराना कौन सा है, हिरारिकल मॉडल है। ओके, जो पहला हिरारिकल डाटाबेस था वो कौन सा था, फर्स्ट हिरारिकल डाटाबेस था इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम यानी कि आई एम एस, जिसे डेवलप किया था आई बी एम ने and North American Rockwell company ने। ओके, तो पहला हिरारिकल डाटाबेस पूछा जाए तो वो होता है इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम। ऑपरेशन जो इस पर अप्लाई किए जा सकते हैं, इंसर्ट, डिलीट और अपडेट। ट्री के फॉर्म में है तो ये तीनों ही डिफिकल्ट होते हैं इस मॉडल में। मतलब अगर हम कुछ मॉडल में इंसर्ट करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, अपडेट करना चाहते हैं तो वो बहुत डिफिकल्ट होता है। एग्जाम्पल देखिए इसका हिरारिकल में सबसे पहले तो डाटाबेस I am S था और उसके बाद सिस्टम 2000 भी जो है कैसे है, हिरारिकल डाटाबेस पर डिपेंड करता है। ओके, उसके बाद आता है नेटवर्क मॉडल। नेटवर्क मॉडल में कैसी रिलेशन होती है, मैनी टू मैनी होती है। Collection of records that are connected to each other through links. जो भी रिकॉर्ड्स होता है वो कनेक्ट होता है एक दूसरे से लिंक्स के through. Improvement over the hierarchical model, hierarchical model का इंप्रूवमेंट था, या आप इसे ग्राफ की फॉर्म में भी बोल सकते हो। उसमें ट्री था, इसमें ग्राफ की फॉर्म में होता है। ऑपरेशन जो होते हैं वो डिफिकल्ट नहीं होते हैं, but each operation need the modification of pointer. ठीक है, उतने डिफिकल्ट नहीं होते जितने हिरारिकल में होते हैं, लेकिन थोड़े बहुत डिफिकल्ट होते हैं। इसके एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो यूनिवैक है, DMS 1100 है। ओके, रिलेशनल मॉडल में जो रिलेशनशिप होती है वो होती है many to many. Hierarchical and network model are unstable due to pointers. It is a record based logical model जिसे प्रपोज किया था डॉक्टर ई एफ कॉड ने in 1970। Show only the logical relationship. ये क्या शो करता है, सिर्फ लॉजिकल रिलेशन शो करता है। इसमें जो रो होती है उसे क्या कहा जाता है, टप्पल कहा जाता है, और जो कॉलम होता है उसको एट्रीब्यूट बोला जाता है। इंसर्ट, डिलीट और अपडेट इसमें बहुत ईजी ऑपरेशन है, तो ईजी तो होंगे ही। टेबल की फॉर्म में अगर हमें कुछ ऐड करना है तो हम जल्दी से इसमें ऐड कर सकते हैं। ओके, तो इसका एग्जाम्पल देखिए रिलेशनल डाटाबेस मॉडल का, वो है ओरेकल। ये कई बार आ जाता है कि ओरेकल किस तरीके का डाटाबेस मॉडल पे डिपेंड करता है, तो रिलेशनल डाटाबेस मॉडल पे। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको इसके बारे में याद रखनी है। क्वेश्चन यहाँ से पूछे भी गए हैं, स्पेशली जो क्वेश्चन आता है वो टप्पल से और इससे रिलेटेड आता है। Row is called tuple, tuple को हम रिकॉर्ड भी बोलते हैं, याद रखिए। रिकॉर्ड, टप्पल और रो, ये तीनों ही एक चीज़ है। तो ये आगे आप जानेंगे कि क्या क्या चीज़ कौन सी होती है। इधर फिर आप देखेंगे फील्ड, एट्रीब्यूट और कॉलम, ये तीनों एक नाम है। ओके, तो यहाँ से ये कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन देते हैं कि कौन सी चीज़ क्या कहलाती है, तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर करेंगे। ओके, तो ये था Data model. वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.